इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। ए बी दो किट दो दवाओं का मिश्रण है जिसका इस्तेमाल चिकित्सीय गर्भपात गर्भपात के लिए किया जाता है। यह दवा आपकी गर्भावस्था को बनाए रखने के लिए आवश्यक प्रोजेस्टेरोन नामक महिला हार्मोन को प्रभावी रूप से ब्लॉक करती है और गर्भाशय को सिकोड़ती है, जिससे गर्भपात में आसानी होती है। ए बी दो किट को खाने के साथ या डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेना चाहिए। आपको मिफेप्रिस्टोन की खुराक से शुरुआत करनी चाहिए। एक गिलास पानी के साथ गोलियों को पूरा निगलकर इसे मौखिक रूप से लेना चाहिए। अगर टैबलेट लेने के तीस मिनट के भीतर उल्टी का अनुभव होता है तो डॉक्टर को बताएं या अन्य टैबलेट लें। छत्तीस से अड़तालीस घंटों की अवधि के बाद आपको मौखिक या योनि रूप से मिसोप्रोस्टोल टैबलेट लेना होगा। आपको इस खुराक के सेवन के बाद उचित आराम करने का सुझाव दिया जाता है, क्योंकि इससे पेट में गंभीर दर्द या योनि से रक्तस्राव हो सकता है, जिससे गर्भपात हो सकता है। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, डायरिया, दस्त और पेट में मरोड़े आना शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। कुछ साइड इफ़ेक्ट का मतलब है कि अगर आपको योनि में अधिक ब्लीडिंग या पेट में दर्द होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी एक्टोपिक गर्भावस्था थी या आप स्तनपान करा रहे हैं या गर्भनिरोधक उपकरण का उपयोग कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। गर्भपात के दौरान आपको भारी व्यायाम, दौड़ना और गाड़ी चलाना जैसी कठोर गतिविधियों से बचना चाहिए, क्योंकि यह रक्तस्राव को प्रभावित कर सकती है। यह देखने के लिए कि गर्भपात पूरा हो गया है, आपका डॉक्टर एक अल्ट्रासाउंड या पेल्विक एग्जाम कर सकता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।